आइए आज हम लोग स्टडी करेंगे विद्युत ऊर्जा एवं शक्ति। अगर इंग्लिश में देखें तो इसको बोलेंगे इलेक्ट्रिकल एनर्जी एंड पावर। तो विद्युत ऊर्जा और शक्ति के बारे में हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये समझेंगे कि आखिर ऊर्जा होती क्या है। तो हमने आपको बताया था कि ऊर्जा हम उसे कहते हैं जिसमें कार्य करने की क्षमता होती है, जो स्थान नहीं घेरती, यानी जिसका कोई आयतन नहीं होता, जिसका कोई द्रव्यमान नहीं होता, उसको हम देख नहीं सकते, केवल उसका अनुभव किया जा सकता है। ये ऊर्जा की परिभाषा हमने आपको बताई। अब इसी में समझना है कि विद्युत ऊर्जा फिर क्या है। तो जो आवेश के प्रवाह के कारण शक्ति उत्पन्न होती है कार्य करने की, तो उसे विद्युत ऊर्जा कहेंगे। अब देखिए, कह रहा है कि किसी चालक ए बी पर विचार कीजिए जिसमें ए से बी की ओर धारा आई प्रवाहित हो रही है। ए तथा बी पर विद्युत विभव क्रमशः वी ए एवं वी बी से निरूपित किए गए हैं। अब एक चीज हमें ये ध्यान देना है कि कोई मान लीजिए चालक है, कह रहा है ए बी, तो कोई चालक ए बी है, ये ए सिरा है, ये बी सिरा है, और इधर वी ए पोटेंशियल है, इधर वी बी पोटेंशियल है। इस प्रकार से इसमें विभव लगाया गया है। अब जाहिर सी बात है कि धारा ए से बी की ओर बह रही है, तो हमने पढ़ा है कि धारा उच्च विभव से निम्न विभव की ओर जाती है, यानी हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की ओर, तो इधर की ओर करंट बह रही है। कह रहा है तथा बी पर विभव क्रमशः वी ए तथा वी बी से निरूपित किए गए हैं। चूंकि धारा ए से बी की ओर प्रवाहित हो रही है, इसलिए V A greater than V B. हमने आपको बताया कि जिस जिधर विभव ज्यादा होगा उधर से कम की ओर धारा बहेगी, तो इसका मतलब है कि वी ए वी बी से ज्यादा है, तभी वी ए से वी बी की ओर करंट फ्लो कर रही है। कह रहा है और चालक ए बी के सिरों के बीच विभवांतर we equal to, तो विभवांतर का मतलब विभव का अंतर यानी पोटेंशियल डिफरेंस, तो ज्यादा में से कम घटा दिया गया, V A minus V B. अब ज्यादा में कम घटा रहे हैं तो जो उत्तर हमारा आएगा वो धनात्मक होगा। धनात्मक का मतलब जीरो से ज्यादा, इसलिए इस ग्रेटर देन जीरो लिख रहा है।
अब कह रहा है कि डेल्टा टी काल अंतराल में आवेश की एक मात्रा delta Q equal to I delta T A से बी की ओर चलती है। तो हमने आपको बताया था कि आवेश के प्रवाह की दर को धारा कहते हैं, यानी I equal to delta Q upon delta T. ये आवेश है Q, इसके प्रवाह की दर, दर का मतलब प्रति सेकंड या समय से उसका भाग दिया जाता है। तो delta Q upon delta T हो गया, तो delta Q equal to I into delta T हो गया। तो इस वजह से यहाँ पर लिख रहा है कि delta Q equal to I delta T A से बी की ओर प्रवाहित होती है, ये आवेश की मात्रा है। परिभाषा अनुसार बिंदु ए पर आवेश की स्थितिज ऊर्जा क्यू वी ए थी तथा इसी बिंदु तथा इसी प्रकार बिंदु बी पर आवेश की स्थितिज ऊर्जा Q equal to V B है। तो ध्यान दीजिए कि जिसे हम पोटेंशियल कह रहे हैं वो हकीकत में स्थितिज ऊर्जा है। जैसे हम स्थितिज ऊर्जा को पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं अंग्रेजी में, तो ये जो पोटेंशियल है जिसे विभव कह रहे हैं, ये भी एक तरह से स्थितिज ऊर्जा है। तो जब हम किसी पत्थर को जमीन से उठाते हैं तो वो उच्च स्थितिज ऊर्जा में आ जाता है, क्योंकि U equal to M G H होता है। U equal to M G H होता है। H ज़्यादा होने पर U ज़्यादा होगा, U समानुपाती है H के। तो जितना ऊंचाई पर पत्थर को उठाएँगे उसकी स्थितिज ऊर्जा उतनी ज़्यादा होगी, और जब छोड़ेंगे तो हमने आपको बताया है कि ऊर्जा की परिभाषा ही है कि कार्य करने की क्षमता। तो जब हम उसको छोड़ेंगे तो वो नीचे पत्थर जमीन में फिर गिर जाता है, क्योंकि हमने उसको उठा करके अपने शरीर की ऊर्जा उसमें स्थितिज ऊर्जा के रूप में भर दी है। तो यह स्थिति बन जाती है। तो इसी प्रकार से जब हम विभव लगा देते हैं तो विभव एक प्रकार की स्थितिज ऊर्जा है, और इसी स्थितिज ऊर्जा के कारण आवेश एक बिंदु से दूसरे बिंदु की ओर प्रवाहित होता है। और हमने आपको बताया है कि जब पत्थर को ऊपर उठाते हैं तो उच्च स्थितिज ऊर्जा आ जाती है, इसीलिए वो पत्थर जमीन की ओर निम्न स्थितिज ऊर्जा में प्रवाहित होता है या गिरता है। तो इसी प्रकार से जहां उच्च विभव होगा उससे निम्न विभव की ओर आवेश प्रवाहित होगा।
अब देखिए क्या कह रहा है कि इसलिए स्थिर ऊर्जा में यह परिवर्तन डेल्टा यू पोटेंशियल है। पीओटी का मतलब पोटेंशियल या विभव है। तो delta U potential equal to अंतिम स्थिर ऊर्जा माइनस प्रारंभिक स्थिर ऊर्जा। अब यहाँ पर ध्यान देना है कि अंतिम माइनस प्रारंभिक कर रहा है तो यहाँ पर देखिए प्रारंभिक उच्च है, अंतिम निम्न है। विभव की अगर बात करें, क्योंकि उच्च विभव से निम्न विभव की ओर आवेश गति करता है तो बाद वाला विभव निम्न है, तो कम से ज्यादा घटाया गया तो उत्तर हमारा ऋणात्मक आएगा। किसी भी चीज में अगर कम में ज्यादा घटाएँगे तो उत्तर हमारा ऋणात्मक आएगा, तो माइनस डेल्टा क्यू we आ गया। इसी को I V into delta T, जो कि जीरो से कम है, क्योंकि उत्तर ऋणात्मक है तो ऋणात्मक मान का मतलब है कि वो जीरो से कम होता है। तो यहाँ पर देखिए minus I del V delta T zero से कम लिखा गया है। अब यहाँ पर देखिए वी तो वैसे ही रखा, डेल्टा क्यू की जगह आई डेल्टा टी यहाँ उठा के रख दिया है इस डेल्टा क्यू की जगह, इसलिए minus I V delta T smaller than zero है। अब देखिए कह रहा है कि यदि आवेश चालक के अंदर बिना संघट्ट किए गतिमान है, यानी बिना टकराए गति करता है, जैसे हमने आपको एक उत्तर द्वारा विकल्प, एक विकल्प या यूँ कहें कि एक उदाहरण देकर के समझाया था कि मेला में अगर हम गति करें तो लोगों से टकराते हुए गति होगी। तो किसी पदार्थ में बहुत सारे परमाणु और अणु हैं, तो जब इलेक्ट्रॉन गति करेगा तो उनसे टकराते हुए आगे बढ़ेगा, उसी को संघट्ट टक्कर या अंग्रेजी में कोलिजन कहते हैं। तो यदि आवेश चालक के अंदर बिना संघट्ट किए गतिमान है तो उनकी गतिज ऊर्जा भी परिवर्तित होती है, जिससे कि समस्त ऊर्जा अपरिवर्तित रहे। तो देखिए जब टकराता था तो टक्कर के बाद क्या होता था कि गति उसकी स्थिर हो जाती थी, लेकिन अगर टकराए ना तो लगातार गति होती रहेगी और गतिज ऊर्जा में परिवर्तन होता रहेगा। तो वही कह रहा है कि यदि आवेश चालक के अंदर बिना संघट्ट किए गतिमान है तो उनकी गतिज ऊर्जा भी परिवर्तित होती है, जिससे कि समस्त ऊर्जा अपरिवर्तित रहे। तो गतिज ऊर्जा परिवर्तित होकर के समस्त ऊर्जा कैसे अपरिवर्तित रहती है, तो उसको समझने का प्रयास करिए कि एक शब्द होता है यांत्रिक ऊर्जा, जिसको अंग्रेजी में हम लोग मैकेनिकल एनर्जी बोलते हैं। मैकेनिकल एनर्जी, तो मैकेनिकल एनर्जी इक्वल टू होता है Potential energy plus kinetic energy. Potential energy का मतलब स्थितिज ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी का मतलब गतिज ऊर्जा। तो ज़ाहिर सी बात है कि जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, ये इंक्रीज होगी, तो पोटेंशियल एनर्जी हमारी घटेगी। क्यों घटेगी? क्योंकि मैकेनिकल एनर्जी जो है, मैकेनिकल एनर्जी इसको कांस्टेंट रहना पड़ेगा, क्योंकि ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा नियत है। तो किसी सिस्टम की अगर हम बात करेंगे तो कुल ऊर्जा अपरिवर्तित रहेगी। तो अगर गतिज ऊर्जा बढ़ रही है तो स्थितिज ऊर्जा को घटना पड़ेगा, क्योंकि अगर कुल मान 100 है तो अगर ये 75 है तो ये 25 होना पड़ेगा, क्योंकि 100 तो नियत है। अगर ये 50 है तो इसको भी 50 होना पड़ेगा, अगर ये 25 है तो इसको फिर 75 होना पड़ेगा, ताकि ये अपरिवर्तित रहे। तो इसीलिए कह रहा है कि यदि आवेश चालक के अंदर बिना संघट्ट किए गतिमान है तो उनकी गतिज ऊर्जा भी परिवर्तित होती है, जिससे कि समस्त ऊर्जा अपरिवर्तित रहे। तो गतिज ऊर्जा बढ़ेगी तो स्थितिज ऊर्जा घटेगी, ताकि यांत्रिक ऊर्जा यानी कुल ऊर्जा अपरिवर्तित रहे। समस्त ऊर्जा के संरक्षण से यह परिणाम निकलता है कि अब समस्त ऊर्जा के परिवर्तन से अगर हम देखें तो ये परिणाम निकलता है कि गतिज ऊर्जा बराबर माइनस स्थितिज ऊर्जा या delta U potential. Very very most important, इसको समझने का प्रयास करिए कि गतिज ऊर्जा जब बढ़ेगी, खुद कह रहा है कि गतिज ऊर्जा परिवर्तित हो रही है, तो जब टक्कर नहीं होगा तो गतिज ऊर्जा ज्यादा होगी, तो ज़ाहिर सी बात है कि गतिज ऊर्जा ज्यादा होगी तो स्थितिज ऊर्जा कम होगी। तो अगर कुल ऊर्जा को हम जीरो मान लें, कुल ऊर्जा को अगर हम जीरो मान लें तो गतिज ऊर्जा बढ़ रही है यानी धनात्मक होगी काइनेटिक एनर्जी। तो ज़ाहिर सी बात है कि आंसर जीरो लाने के लिए पोटेंशियल एनर्जी जो होगी उसको ऋणात्मक मानना पड़ेगा, तभी तो प्लस माइनस जीरो होगा। तो इसीलिए काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी में अगर रिश्ता निकाला जाए तो पोटेंशियल एनर्जी में माइनस चिन्ह लगाया गया, यानी दोनों एक दूसरे के विरोधी हैं। माइनस का मतलब दोनों एक दूसरे के विरोधी, अगर एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा। अब देखिए कह रहा है अथवा delta K equal to one और delta K equal to I V delta T is greater than zero. जाहिर सी बात है कि डेल्टा के पॉजिटिव है तो delta U I V delta T है, तो यहाँ निगेटिव की जगह हम पॉजिटिव केवल लगा देंगे, तो बात वही है, केवल निगेटिव से पॉजिटिव हो जाएगा। तो पोटेंशियल एनर्जी की बात करेंगे तो minus I V delta T होगा, और काइनेटिक एनर्जी यानी गतिज ऊर्जा की बात करेंगे, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन की बात, तो delta K equal to I V delta T is greater than ज़ीरो होगा। तो इसको ध्यान दीजिए कि delta K equal to I V delta T is greater than zero और delta U potential delta U potential equal to, इसको बॉक्स में बंद कर लीजिए, minus I V delta T is smaller than zero. तो इस प्रकार से समझ समझ के हम लोग काम करेंगे और अच्छे से समझ के पढ़ने का प्रयास करेंगे। अब देखिए कह रहा है कि अतः चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से अगर आवेश मुक्त रूप से गतिमान रहते तो उनकी गतिज ऊर्जा बढ़ जाती। तो ध्यान दीजिए, कह रहा है कि अतः चालक के अंदर यानी कंडक्टर के अंदर विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से यानी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के इफ़ेक्ट से अगर आवेश मुक्त रूप से गतिमान रहते, अगर स्वतंत्र रूप से गति करते रहते तो उनकी गतिज ऊर्जा बढ़ जाती। तथापि हमने पहले समझा है कि सामान्य तौर पर आवेश त्वरित गति से गमन नहीं करते हैं, बल्कि या परिवर्ती अपवाह वेग से चलते हैं। तो जब तक विद्युत क्षेत्र नहीं लगाया जाता तो विद्युत क्षेत्र एक बल लगाता है जिसको हम विद्युत वाहक बल यानी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बोलते हैं। तो जब तक विद्युत क्षेत्र नहीं लगाया जाएगा तो आवेश गमन तो करेगा, गति तो करेगा अपने अगल बगल, लेकिन वो गति में वेग न बढ़ेगा न घटेगा, एक नियत वेग से गति करेगा जिसको हम अपवाह वेग कहते हैं और यह वेग अपरिवर्तित रहता है। यह पारगमन की अवधि में आयनों तथा परमाणु से संघट्ट के कारण होता है। अब ध्यान दीजिए कि ये जो है तो पारगमन को अंग्रेज़ी में ट्रांजिट बोलते हैं, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पे ट्रांसफ़र होने में। तो उस समय जो है क्या होता है कि पारगमन की अवधि में आयनों तथा परमाणुओं से संघट्ट के कारण ये गति होती है। तो जैसे हमने किसी गेंद को फेंका और अर्थ से टकराई तो वो ऊपर को उछलती है, तो उसी प्रकार से टक्कर खा के आवेश इधर उधर गमन करते हैं, जिसको, जिस समय को पारगमन की अवधि या ट्रांजिट पीरियड बोलते हैं। तो वही कह रहा है कि यह पारगमन की अवधि में आयनों तथा परमाणुओं से संघट्ट के कारण होता है, यानी टक्कर के कारण होता है। अब देखिए कह रहा है कि संघट्टों के समय यानी टक्कर के समय आवेशों द्वारा प्राप्त की गई ऊर्जा परमाणुओं के साथ आपस में बांट ली जाती है। तो ज़ाहिर सी बात है कि टकराएँगे परमाणु से तो उस ऊर्जा में आपस में बंटवारा होगा। परमाणु ज़्यादा प्रबल रूप से कंपन करते हैं, अर्थात चालक गर्म हो जाते हैं। ज़ाहिर सी बात है कि आप अपने हाथ को दोनों को रगड़िए तो गर्म हो जाता है हाथ। तो इसी प्रकार से रगड़ने में क्या होता है, एक हाथ के परमाणु दूसरे हाथ के परमाणु से आपस में टकराते हैं, तो उसी प्रकार से टकराने में यहाँ भी गर्मी होगी और चालक गर्म हो जाएगा। इस प्रकार एक वास्तविक चालक में काल अंतराल डेल्टा टी में ऊष्मा के रूप में क्षयित ऊर्जा का परिमाण।
तब यहाँ पर चूँकि आवेश परमाणु से टकरा रहे हैं तो टक्कर से एक प्रकार से ऊर्जा का नुकसान होगा तो वो ऊर्जा का कितना नुकसान होगा? तो डेल्टा डब्ल्यू बराबर आई वी डेल्टा टी, सेम वही चल रहा है, आई वी डेल्टा टी होगा।
हम डरे रहे तो हमको पता नहीं अच्छा लागे कि।
अब देखिए कह रहा है कि यदि, अब इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि W equal to Q V होता है और क्यू की जगह I delta T रख दिए और वी तो वैसे ही है, तो वही चीज यहाँ रखी गई है। कह रहा प्रति एकांक समय में क्षय हुई ऊर्जा क्षयित शक्ति के बराबर है, यानी पावर क्या होती है? पावर बराबर किए गए कार्य करने की दर को शक्ति बोलते हैं। किसी मशीन के कार्य करने की दर को शक्ति बोलते हैं। तो कार्य करने की दर तो कार्य बटे दर का मतलब समय। तो delta W upon delta T ये हमारा शक्ति हो गई कार्य करने की दर, या P equal to I V हो जाएगा, P equal to I V. ये सब फार्मूले आप लोग याद करते जाइए। जाहिर सी बात है कि W equal to ये आया है, अब ये आई अगर इधर आ जाए W अपान ये डेल्टा टी इधर आ जाए तो W by delta T P है, तो P की P रख देंगे तो ये इस तरह समझिए delta W equal to I V delta T, तो delta W upon delta T equal to I V और delta W upon delta T equal to P है, अभी हमने यहाँ देखा तो रख देंगे तो आई वी हो जाएगा। वही चीज़ यहाँ पर रखी गई है। तो इस प्रकार से समझ समझ के हम लोग आगे बढ़ेंगे। आप देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है ओम के नियम के अनुसार V equal to I R का उपयोग करने पर हम पाते हैं। तो P equal to V I होता है, P equal to V I, तो V equal to I T होता है, V equal to I R होता है। तो ये हमने जब यहाँ पर I R लिख दिया V की जगह, तो V की जगह जब I R रख देंगे तो ये हो जाएगा P equal to I I का स्क्वायर और ये R हो जाएगा। इसी प्रकार ये, ये भी आ जाएगा हमारे पास। तो इस प्रकार से हम लोग ये सब क्वेश्चन सॉल्व करने का प्रयास करते हैं और फार्मूला भी निकालने का प्रयास करते हैं। अब इसी प्रकार देखें, जैसे P equal to I square R निकाला, वैसे ही हम लोग we square upon are भी निकाल सकते हैं। P equal to V I होता है तो अभी V equal to I R होता है, तो I equal to V upon R हो जाएगा। तो V equal to आई की जगह V upon are रखेंगे तो ये we square upon are आ जाएगा। तो इसी प्रकार से देखिए we square upon are भी लिखा गया। तो ये सारे फार्मूले याद करते चलिए, इन्हीं फार्मूलों पर आधारित अभी आपको आगे क्वेश्चन मिलेंगे। आप देखिए आगे क्या कह रहा है, कह रहा है जो कि आर प्रतिरोध के चालक जिससे आई विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है में होने वाला शक्ति क्षय यानी ओमी क्षय है। तो यह पी इक्वल टू ओमी क्षय है। ध्यान दीजिए, यह वही शक्ति है जो उदाहरण के लिए किसी ताप दीप्त विद्युत लैंप की कुंडली को प्रदीप्त करती है, जिसके कारण यह ऊष्मा तथा प्रकाश को विकिरित करता है। तो ध्यान दीजिए, जैसे बल्ब हम जलाते हैं तो बल्ब से जो ऊष्मा का क्षय हो रहा है, ऊर्जा का क्षय हो रहा है ऊष्मा के रूप में, तो ये वही पावर है, वही शक्ति है। यह शक्ति कहाँ से आती है? जैसा कि हम पहले स्पष्ट कर चुके हैं कि किसी चालक में स्थायी धारा का प्रवाह बनाए रखने के लिए हमें एक बाह्य स्रोत की आवश्यकता होती है। स्पष्टतया यही स्रोत जिसे वो शक्ति की आपूर्ति करनी चाहिए। तो जैसे बल्ब जलाने के लिए अगर हम बैटरी लगाते हैं तो बैटरी हमारी बाहरी एक वस्तु है जो हमें ऊर्जा दे रही है। चित्र तीन दशमलव ग्यारह में विद्युत सेल के द्वारा के साथ दर्शाए गए एक सरल परिपथ यानी सिंपल सर्किट में एक सेल की ही रासायनिक ऊर्जा है जो इस शक्ति की आपूर्ति जब तक कर सके करती है। तो यहाँ पर देखिए ये एक सेल है, इसके जो दो टर्मिनल हैं, ये ऋणात्मक इलेक्ट्रोड है, ये धनात्मक इलेक्ट्रोड है, और धनात्मक इलेक्ट्रोड से ऋणात्मक इलेक्ट्रोड की तरफ करंट जा रही है। यहाँ पर ये देखिए रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध लगाया गया है। तो वही कह रहा है कि सेल के टर्मिनलों से संयोजित प्रतिरोध में आर ऊष्मा उत्पन्न होती है। प्रतिरोधक आर में क्षयित ऊर्जा विद्युत अपघट्य की रासायनिक ऊर्जा से आती है। तो जो ये हमारा सेल है, इसके अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट भरा है, विद्युत अपघट्य है, उसमें टूटने से, टूट करके उसके फिर से जुड़ने से, यानी विद्युत अपघट्य की जो रासायनिक ऊर्जा है, केमिकल एनर्जी, वही इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज होकर के इस रेजिस्टेंस से ऊष्मा के रूप में निकलती है। अब आगे देखते हैं।
कह रहा है समीकरण तीन दशमलव बत्तीस तथा तीन दशमलव तैंतीस में शक्ति के लिए दिए गए व्यंजक से यह स्पष्ट हो जाता है कि किसी प्रतिरोधक आर में क्षयित शक्ति उस चालक में प्रवाहित धारा तथा उसके सिरों पर वोल्टता पर किस प्रकार निर्भर करती है। तो P equal to V I, P equal to V square upon R, P equal to I square upon R, ये सब फार्मूले जो हमने अभी ऊपर पढ़े, इससे पता चलता है कि विद्युत शक्ति वोल्टता और विद्युत धारा पर किस प्रकार से निर्भर करती है। समीकरण तीन दशमलव तैंतीस का विद्युत शक्ति संरक्षण में संचरण में महत्वपूर्ण अनुप्रयोग है। तो समीकरण तीन दशमलव तैंतीस जो है ये वाला, इसका विद्युत शक्ति संचरण यानी एक जगह से दूसरे स्थान पर पावर को जाने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। तो ध्यान दीजिए, यह समीकरण जो है हमको याद रखना है। विद्युत शक्ति का संचरण पावर स्टेशन से घरों तथा कारखानों में संचरण केबल द्वारा किया जाता है, जो कि सड़कों सैकड़ों मील दूर हो सकते हैं। तो जो पावर हाउस होता है वहाँ से लट्ठा गाड़ के बिजली के तार द्वारा हम लोग अपने घरों में विद्युत ऊर्जा का इस्तेमाल करते हैं, कारखानों में उसका इस्तेमाल होता है। तो वही बातें बता रहा है। कह रहा है स्पष्ट है कि हम पावर स्टेशनों से घरों तथा कारखानों से जोड़ने वाले संचरण केबल में होने वाली शक्ति क्षय को न्यूनतम करना चाहते हैं। तो जो बिजली के तारों से हमारे घर तक करंट आती है, इनमें ऊष्मा के रूप में ऊर्जा का कम से कम क्षय होगा तो हमारे घर में अच्छी बिजली आएगी। इसलिए इन तारों का जो एनर्जी का लॉस है हीट के रूप में, उसको हम कम से कम करना चाहते हैं। अब समझेंगे कि इसमें हम कैसे सफल हो सकते हैं, मतलब कैसे कम कर सकते हैं कि तार से जिससे बिजली हमारे घरों में आ रही है तो कम से कम ऊर्जा का नुकसान हो ऊष्मा के रूप में। एक युक्त आर पर विचार करें जिसमें आरसी प्रतिरोध वाले संचरण केबल से होकर शक्ति पी को पहुँचना है, जिसे अंतिमतः क्षयित होना है। यदि आर के सिरों के बीच वोल्टा वी है और इसमें विद्युत धारा आई प्रवाहित हो रही है तो P equal to V I हमने ऊपर पढ़ा। पावर पावर स्टेशन से युक्त को संयोजित करने वाले संयोजी तारों का प्रतिरोध परिमित है और यह आरसी है। कह रहा है कि मान लीजिए जो प्रतिरोध है तारों का वो तो एक सीमा तक ही होगा और यह आरसी मान लिया गया है। कह रहा है संयोजक तारों यानी जो कंबाइंड तार हैं हमारे घर तक बिजली लाते हैं, तारों में ऊर्जा क्षय पीसी को पीसी जो कि व्यर्थ व्यय होता है, तो PC equal to I square R C हो जाएगा, ऊपर हमने पढ़ा है, या फिर P square R C upon V square हो जाएगा।
फार्मूला बना के रखेंगे V equal to I R तो यही इतना आ जाएगा। तो इस प्रकार से कह रहा है जो क्षय होती है ऊर्जा तारों में, वो फार्मूले से इस प्रकार हम लोग निकाल सकते हैं। समीकरण तीन दशमलव तीन पांच हो गया ये। अब देखिए कह रहा है, कह रहा था शक्ति P की किसी युक्ति को संचालित करने के लिए संयोजक तार में शक्ति अपव्यय वी स्क्वायर के समानुपाती है। तो ध्यान दीजिए कि समीकरण जो ये हमने अभी लिखा तीन दशमलव तीन दो से ये जो तीन दशमलव तीन पांच प्राप्त हुआ, समानुपाती नहीं व्युत्क्रमानुपाती है। तो यहाँ पर देखिए जो ऊर्जा क्षय है वी स्क्वायर नीचे है भाग में, यानी व्युत्क्रमानुपाती है। पावर स्टेशन से आने वाले संचरण केबल सैकड़ों मील लंबे होते हैं तथा उनका प्रतिरोध आरसी काफी अधिक होता है। संचरण में होने वाले शक्ति क्षय यानी energy loss, power loss PC को कम करने के लिए इन विद्युतवाही तारों में बृहद वोल्टता वी पर विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। तो क्या होता है कि ये ऊर्जा का कम से कम लॉस हो तो इसके लिए क्या करते हैं, बहुत उच्च वोल्टेज में पावर वहां से सप्लाई करते हैं। यही कारण है कि इन शक्ति संचरण लाइनों पर उच्च वोल्टता के खतरे का चिन्ह बना रहता है, जो कि आबादी वाले क्षेत्र से दूर जाने पर एक सामान्य दृश्य होता है। इतनी उच्च वोल्टता पर विद्युत का प्रयोग सुरक्षित नहीं है, अतः इस धारा की वोल्टता को उपयोग के लिए उपयुक्त मान मान तक ही एक युक्ति द्वारा, जिसे ट्रांसफार्मर कहते हैं, कम किया जाता है। तो ध्यान दीजिए, जब हम लोग देखते हैं तो बाहर हमारे गांव के या घरों के ग्यारह हजार वाली लाइन आती है, फिर जहां से बस्ती शुरू होती है तो एक ट्रांसफार्मर लगाया जाता है। ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं, स्टेप अप ट्रांसफार्मर और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ऊंचाई ट्रांसफार्मर और अपचाई ट्रांसफार्मर। तो क्या करता है, जो ट्रांसफार्मर ज़्यादा वोल्टेज को घटाता है और घटा करके हमारे घरों में भेजता है उसे स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर कहते हैं, और जो निम्न वोल्टेज को हाई में बदलता है उसको स्टेप अप वोल्टेज बोलते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि घर में जब पावर फुल वोल्टेज नहीं आता है तो हम लोग स्टेबलाइजर का यूज करते हैं, वही स्टेप अप ट्रांसफार्मर है। स्टेबलाइजर मतलब स्टेप अप कर देता है, यानी वोल्टेज को बढ़ा देता है।
तो दो प्रकार के ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर होते हैं, उनके बारे में हम लोग आगे स्टडी करेंगे। अभी जो भी आ रहा है उसके बारे में स्टडी कर रहे हैं। जब ट्रांसफार्मर आएगा तो उसकी भी स्टडी हम लोग आगे करेंगे। अब अगली हेडिंग आ जाती है सेल विद्युत वाहक बल यानी ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स और आंतरिक प्रतिरोध यानी इंटरनल रेजिस्टेंस। तो इसकी स्टडी हम लोग अगले लेक्चर में करेंगे। आज बस यहीं तक।